Hi friends, welcome to Mission Study. आज से हम एक सीरीज स्टार्ट करने जा रहे हैं। आज हम भारत के महान सम्राट पुष्यमित्र शुंग का इतिहास पढ़ेंगे। चलिए शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल Mission Study को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। आज हम भारत के महान सम्राट पुष्यमित्र शुंग का इतिहास पढ़ेंगे। पुष्यमित्र शुंग। पुष्यमित्र शुंग उत्तर भारत के शुंग साम्राज्य के संस्थापक और प्रथम राजा थे। जैसे कि कहा गया है पुष्यमित्र, पुष्यमित्र जो शुंग है वे उत्तर भारत के शुंग साम्राज्य के संस्थापक थे और वे शुंग साम्राज्य के प्रथम राजा थे। दिव्य वदान से पता चलता है कि वह पुष्यधर्म का पुत्र था। अब दिव्य वदान है, एक लेख है दिव्य वदान, उस लेख से पता चलता है कि वह पुष्यधर्म का पुत्र था। पुष्यमित्र शुंग किसके पुत्र थे? वे पुष्यधर्म के पुत्र थे। सभी साधन उसके इतिहास का प्रारंभ जीवन से ही करते हैं। ज्ञात होता है कि एक दिन सेना का निरीक्षण करते समय बृहद्रथ की उसने धोखे से हत्या कर दी थी। मौर्य साम्राज्य के अंतिम सम्राट थे, सम्राट राजा थे बृहद्रथ। बृहद्रथ की धोखे से पुष्यमित्र शुंग ने हत्या की थी। ठीक है, पुष्यमित्र शुंग ने धोखे से हत्या की थी। अब हत्या का मामला इस प्रकार है कि पुष्यमित्र शुंग सेना का निरीक्षण करते हुए उन्होंने बृहद्रथ, राजा बृहद्रथ जो कि मौर्य साम्राज्य के अंतिम शासक थे, की हत्या की थी। अब सेना का निरीक्षण कैसे होगा कि पुष्यमित्र शुंग जो थे वे बृहद्रथ के सेनापति थे। पुराणों तथा बाणभट्ट के हर्षचरित दोनों में इस घटना का उल्लेख हुआ है। पुराणों में सेनानी पुष्यमित्र बृहद्रथ की हत्या कर 36 वर्षों तक राज्य करेगा ऐसा उल्लेख मिलता है। अब चूंकि पुराणों और बाणभट्ट का एक ग्रंथ है हर्षचरितम, इस ग्रंथ में उल्लेख किया गया है कि सेनानी पुष्यमित्र, सेनापति जो पुष्यमित्र हैं, पुष्यमित्र शुंग, वे मौर्य साम्राज्य के अंतिम संस्थापक या फिर कह सकते हैं अंतिम शासक बृहद्रथ की हत्या कर 36 वर्षों तक राज्य करेगा, ऐसा उल्लेख मिलता है।
इससे पहले वो मौर्य साम्राज्य में सेनापति थे, क्योंकि जिस प्रकार मैंने बताया कि इससे पहले पुष्यमित्र शुंग जो थे वे मौर्य साम्राज्य के अंतिम सेनापति थे। पुष्यमित्र शुंग अंतिम मौर्य शासक बृहद्रथ के प्रधान सेनापति थे। अब पुष्यमित्र शुंग जो है वे अंतिम मौर्य शासक बृहद्रथ के प्रधान सेनापति थे। मगध सम्राट बृहद्रथ मौर्य की हत्या कर पुष्यमित्र मगध सम्राट बने। अब मगध सम्राट बृहद्रथ मौर्य की हत्या कर पुष्यमित्र मगध सम्राट बने और शुंग राजवंश की स्थापना की। अब इन्होंने बृहद्रथ की हत्या करने के बाद इन्होंने वहीं पर शुंग वंश राजवंश की स्थापना की। एक सौ पिचासी ईसा पूर्व में उन्होंने अंतिम मौर्य सम्राट बृहद्रथ की सैन्य समीक्षा के दौरान हत्या कर दी और अपने आप को राजा घोषित किया। उन्होंने बताया है, इसमें इस लेख में बताया गया है कि पुष्यमित्र शुंग ने एक सौ पिचासी ईसा पूर्व में उन्होंने अंतिम मौर्य सम्राट बृहद्रथ की सैन्य समीक्षा सैन्य समीक्षा के दौरान हत्या कर दी और अपने आप को राजा घोषित किया। उसके बाद उन्होंने अश्वमेध यज्ञ किया और उत्तर भारत का अधिकतर हिस्सा अपने अधिकार क्षेत्र में ले लिया। अब बृहद्रथ की हत्या करने के बाद उन्होंने अपने आप को राजा घोषित कर दिया। उसके बाद उन्होंने अश्वमेध यज्ञ का आयोजन किया। अब अश्वमेध यज्ञ में ऐसा होता है कि एक अश्व होता है, अश्व की पूजा की जाती है और अश्व को जो है जहाँ तक अश्व विचरण करेगा वहाँ तक का शासन जो अश्वमेध यज्ञ कर रहा है उसका होगा। संभवतः इसीलिए पुष्य पुष्यमित्र शुंग ने अश्वमेध यज्ञ का आयोजन किया और उत्तर भारत का अधिकतर हिस्सा अपने अधिकार में ले लिया। शुंग राज्य के शिलालेख पंजाब के जालंधर में मिले। अब शुंग राज्य के जो शिलालेख हैं वे हमें पंजाब के जालंधर में प्राप्त होते हैं। पंजाब के जालंधर में ही शुंग राज्य के शिलालेख प्राप्त होते हैं। शुंग राजवंश के संस्थापक का जन्म ब्राह्मण शिक्षक परिवार में हुआ था। शुंग राज्य के संस्थापक थे पुष्यमित्र शुंग। पुष्यमित्र का शुंग पुष्यमित्र शुंग का जन्म ब्राह्मण शिक्षक परिवार में हुआ था। शुंग वंश की शुरुआत करने वाले पुष्यमित्र शुंग जन्म से एक ब्राह्मण और कर्म से क्षत्रिय थे। जन्म से तो वे क्या थे? ब्राह्मण थे और कर्म से उनके जो कर्म थे वे क्षत्रिय के थे। इन्हें मौर्य वंश के आखिरी शासक राजा बृहद्रथ ने अपना सेनापति बनाया। अब राजा बृहद्रथ ने ही पुष्यमित्र शुंग को अपना सेनापति बनाया था।
पुष्यमित्र शुंग का राज्य पंजाब से जालंधर तथा साकल सियालकोट तक था। अब पुष्यमित्र शुंग का जो राज्य है, राज्य सीमा है उनकी उनकी सीमा बताई गई है पंजाब से जालंधर, पंजाब से जालंधर और शाकल सियालकोट तक। अयोध्या और विदिशा भी उनके राज्य में सम्मिलित थे। अयोध्या और विदिशा भी उनके राज्य में सम्मिलित थे। मेरुतुंग के अनुसार पुष्यमित्र ने 30 वर्ष तक शासन किया और पुराणों के अनुसार 36 वर्ष तक। अब मेरुतुंग है, विद्वान मेरुतुंग है, उनका मानना है कि पुष्यमित्र ने 30 वर्ष तक शासन किया। वहीं पुराणों के अनुसार पुष्यमित्र शुंग ने 36 वर्ष तक शासन किया। पुराणों में कहा गया है कि शुंगों ने 122 वर्ष तक शासन किया। पुष्यमित्र का शासनकाल 36 वर्ष माना गया है। वह मौर्य वंश का सेनापति होने से पूर्व 30 वर्ष तक अवंती का गवर्नर रह था। उसे शासन चलाने का अच्छा अनुभव था। पुष्यमित्र की मृत्यु 148 ईसा पूर्व में हुई थी। जैसा कि बताया गया है कि पुष्यमित्र के बारे में बताया गया है कि कि पुराण में कहा गया है कि पुष्यमित्र ने 36 वर्ष तक शासन किया और वे मौर्य वंश के सेनापति होने से पूर्व वे 30 वर्ष तक अवंती के गवर्नर रह चुके हैं, इसलिए उन्हें शासन चलाने का अच्छा अनुभव हो गया था। अतः अंत में पुष्यमित्र की मृत्यु 148 ईसा पूर्व में हुई थी। इसी के साथ आज का हमारी वीडियो कंप्लीट होता है। Thanks for watching and keep supporting. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।